नमस्कार, आज मैं बताऊंगा हमारे शरीर में सांप के काटने पर क्या होता है। हर सांप का जहर अलग अलग होता है, मेनली हेमोटॉक्सिन, न्यूरोटॉक्सिन और मायोटॉक्सिन। सांपों में ये जहर पाया जाता है, जिसमें कि न्यूरोटॉक्सिन जहर सबसे खतरनाक होता है। यह जहर पाया जाता है करैत में, कोबरा जिसे आप गोमहन कहते हैं। तो आइए जानते हैं जब इसका जहर हमारे शरीर में जाता है तब क्या होता है। जब करैत या गोमहन काट लेता है तब जहर सबसे ज़्यादा नर्वस सिस्टम को नुकसान पहुंचाता है। आप यहाँ पे देखिए, ये जो पतली सी तार की तरह है, यह हमारे शरीर में सभी जगह फैला हुआ रहता है। इससे हम लोग ठंडा या गर्म का महसूस करते हैं। जब न्यूरोटॉक्सिन जहर हमारे शरीर में जाता है तब ये सिग्नल देना बंद कर देता है और फिर सबसे पहले हमारा हेड मतलब मस्तिष्क को पैरालिसिस कर देता है, मीन्स लकवा मार देता है। और फिर डायफ्रागम में जो कि फेफड़ा के नीचे पाया जाता है, जिससे कि हम सांस लेने में मदद करते हैं। और फिर मरीज को सांस लेने में दिक्कत होने लगता है और कुछ ही देर के बाद मरीज की मौत हो जाती है। दूसरा है हेमोटॉक्सिन। यह जहर वाइपर मीन्स रैटल स्नेक में पाया जाता है। जब यह काटता है तब जहर हमारे खून के साथ रिएक्शन करने लगता है और फिर धीरे धीरे खून जमने लगता है। यहाँ पे देखिए किस तरह से जहर की वजह से खून जम रहा है और फिर जहर की वजह से खून वाला पाइप में मीन्स धमनिया में छोटे छोटे छेद हो जाते हैं और खून बहने लगता है। इस वजह से मरीज की कुछ ही देरों में मौत हो जाती है।